ICAI का ऑफिशियल अपडेट बताएंगे CA Foundation December 22 स्टूडेंट के लिए। मुझे अर्जेंट वे में अपडेट करना पड़ रहा है क्योंकि अभी एग्जाम का समय बहुत ही कम बचा हुआ है। इस टाइम में अगर आप वीडियो भी देख रहे हो तो प्लीज़ वीडियो को टू एक्स स्पीड में देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो में कौन-कौन से टॉपिक पे बात करेंगे। CA Foundation December 22 स्टूडेंट के लिए बात करेंगे, कब तक आप लोग एग्जाम सेंटर पे पहुंचोगे और लेट एंट्री का समय क्या है और ड्रेस कोड के भी बारे में बात करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट को इससे रिलेटेड डाउट आ रहा था तो इस वीडियो में ऑफिशियल अपडेट बता देंगे ताकि आपके मन में एक भी डाउट ना रहे। और वीडियो के लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट बात भी शेयर करेंगे तो वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं आप लोग एग्जाम सेंटर पे कितने बजे पहुंचेंगे और लेट एंट्री कब तक आपको मिल सकता है सारे पेपर में, और एग्जाम सेंटर पहुंचने के बाद एग्जाम हॉल में कब से एंट्री मिलना स्टार्ट होता है ये भी आपको इसी वीडियो में बता देंगे। जैसे कि आप लोगों को पता है paper 1, paper 2 and paper 4 चारों पेपर का एग्जाम आपको 2 पीएम से स्टार्ट है। एक बार फिर से बोले, सारे पेपर का एग्जाम आपको 2 पीएम से स्टार्ट है। जैसे कि आप लोगों को पता है पेपर 1 एंड पेपर 2 का एग्जाम 3 आवर्स का होगा और पेपर 3 एंड पेपर 4 का एग्जाम 2 आवर्स का होगा। सॉरी, यहाँ पे लिखने में थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, 2 घंटा का पेपर 3 एंड पेपर 4 का एग्जाम होगा। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट को लगता है कि 2 बजे से एग्जाम स्टार्ट होगा तो 2 बजे ही क्वेश्चन पेपर मिलेगा पेपर 1 एंड पेपर 2 में, तो वो गलत सोचते हैं। क्वेश्चन पेपर आपको पेपर 1 एंड पेपर 2 में एक बज के पैंतालीस पी एम पे दे दिया जाएगा। 15 मिनट जो रीडिंग टाइम मिलता है तो आपको पहले ही एग्जाम से 2 बजे से पहले ही आपको क्वेश्चन पेपर दे दिया जाता है। तो ये गलती मत करना कि आप लोग 2 बजे तक एग्जाम सेंटर पे पहुंचना। और पेपर 3 एंड पेपर 4 में आपको 2 पीएम पे ही क्वेश्चन एग्जैक्ट टाइम पे मिलता है question paper. Paper 3 and paper 4 में कोई भी रीडिंग टाइम नहीं दिया जाता है। ऑफिशियल अपडेट में यहाँ पे क्लियर मेंशन है कि पेपर 1 एंड पेपर 2 का एग्जाम 3 घंटे का होगा और पेपर 1 एंड पेपर 2 में आपको 15 मिनट का रीडिंग समय दिया जाएगा। और पेपर 3 एंड पेपर 4 में 2 घंटे का एग्जाम होगा जिसमें कोई भी रीडिंग समय नहीं दिया जाएगा। एग्जैक्ट 2 बजे पे ही आपको क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। एक बार फिर से बोला, चारों पेपर 2 पीएम से स्टार्ट होगा, लेकिन पेपर 1 एंड पेपर 2 आपको एक बज के पैंतालीस मिनट पे क्वेश्चन पेपर दे दिया जाएगा। पेपर 1 एंड पेपर 2 में, पेपर 3 एंड पेपर 4 में 2 पीएम में क्वेश्चन पेपर दिया जाएगा। देखो, आप सारे पेपर में लेट एंट्री का समय है दो बज के पंद्रह मिनट तक आपको सारे पेपर में लेट एंट्री मिल सकता है। बट आपके दिमाग में ऐसा चलना ही नहीं चाहिए कि आपका एग्जाम 2 बजे से है। आप लोग ऐसा सोचोगे कि आपका एग्जाम 1:30 पीएम से है। आप लोग भी ऐसा रियलाइज़ किए होंगे जिस दिन कुछ इंपॉर्टेंट काम होता है, मार्केट जाते हैं तो उस दिन ट्रैफिक जाम मिल जाता है। ये सब देखते हुए आपके माइंड में चलना चाहिए कि आप लोगों का एग्जाम 1:30 पीएम से है ताकि समय पे पहुंचोगे। सारे स्टूडेंट सारे पेपर में ध्यान देना, चाहे पेपर 1 का एग्जाम देने जा रहे हो, पेपर 2, पेपर 3, पेपर 4 का, 1:15 से लेकर के 1:30 पीएम तक सेंटर पे पहुंच जाना है। 1:30 पीएम के बाद आपको एग्जाम हॉल में एंट्री अलाउ कर दिया जाता है। कोशिश यही करना है कि 1 बजे तक कैसे भी आपको एग्जाम सेंटर पे सारे पेपर में आ जाना है। देखो, ये सब दिन आप 10 मिनट पहले पहुंच जाओ, 10 मिनट लेट नहीं। 10 मिनट लेट के कारण आपका हो सकता है पेपर खराब चला जाए। अभी जो फिलहाल सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, CA Exam December 22 का क्या ड्रेस कोड है सीए स्टूडेंट के लिए।
देखो, ऐसा कोई ड्रेस कोड नहीं है जो वही पहन करके आपको exam center पे जाना है। आप लोग सीजनल ड्रेस पहन करके exam center पे एग्जाम देने जा सकते हो। प्रीवियस कुछ दिनों से कुछ स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं, एक दो ऐसे स्टूडेंट है कि पार्टी वेयर पहन करके एग्जाम देने जा सकते हैं क्या? आप लोग वहाँ पे पार्टी मनाने नहीं गए हो, एग्जाम देने गए हो, तो नॉर्मल जो भी ड्रेसेस है वो पहन करके आप लोग एग्जाम देने चाहिए। क्यों आपको exam center पे दूसरे से अलग दिखना, नॉर्मल जो भी ड्रेसेस है वो पहन करके आप लोग एग्जाम देने चाहिए। हर अटेम्प्ट में मैं खुद से प्रॉमिस करता हूँ कि कोई भी सीए फाउंडेशन का स्टूडेंट हो, इंटरमीडिएट या फाइनल का स्टूडेंट हो, ज़्यादातर प्रॉब्लम फाउंडेशन वाले को होता है, तो मैं सेंटर तक जाने में उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा। इतने दिनों तक आप लोग वीडियो देखे, इसलिए थैंक यू सो मच आप लोग यहाँ तक सपोर्ट करने के लिए मुझे। और जाने अनजाने मुझसे कोई भी गलती हो गया होगा या किसी स्टूडेंट को मैं डांट दिया होगा, उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। मैंने आपको गाइड किया था सीए फाउंडेशन में कैसे रजिस्ट्रेशन करना, बुक कैसे ऑर्डर करना, एग्जाम फॉर्म फिल कैसे करना, एडमिट कार्ड के बारे में अपडेट, एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना। कोई भी Announcement आता था सबसे पहले अपडेट करता था, एग्जाम रिलेटेड भी गाइड कर दिए। अब आप लोगों का काम है अच्छे से एग्जाम देना। ऑल द बेस्ट, आप सारे स्टूडेंट का एग्जाम बहुत ही अच्छा जाए। अभी मेरे दिमाग में क्या चल रहा है ये भी मैं आपसे शेयर कर देता हूँ। जैसे ही रिजल्ट डिक्लेयर हो, मैं वीडियो बनाऊँ, उस पर आप लोगों का कमेंट आना चाहिए कि मैं पास कर गया हूँ या कर गई हूँ। आप लोग ज़्यादा घबराना नहीं, रिलैक्स होकर के आप लोग एग्जाम में अपीयर करो। एक बार फिर से बोलेंगे ऑल द बेस्ट सारे स्टूडेंट का, आप लोग बहुत अच्छे से एग्जाम दीजिएगा। अभी भी कोई एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। और लास्ट में छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए, जिससे आपको एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट या Announcement मिस ना हो पाए। अकेडमी पे सीए फाउंडेशन मई जून 23 के लिए बैचेज स्टार्ट हो चुका है, जो कि 17 नवंबर 2022 से। बैचेज का नाम है महाबली बैचेज। अगर आप लोग इस बैचेज में ज्वाइन करना चाहते हो तो जल्द से जल्द अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। बेस्ट बात यह है कि यहाँ पे आप लाइव के साथ साथ रिकॉर्डेड लेक्चर भी देख सकते हो और साथ में अनलिमिटेड व्यूजर। कुछ स्टूडेंट का कुछ क्लासेस मिस हो गया होगा तो रिकॉर्डेड फॉर्मेट में क्लासेस अवेलेबल है। अनअकैडमी पे पढ़ने का आपको मौका मिलेगा इंडिया के टॉप नॉच एजुकेटर के साथ। अगर आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो किसी एक बैच का भी सब्सक्रिप्शन लोगे सीए फाउंडेशन का तो आपको सारे बैचेस का एक्सेस मिल जाएगा। अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है। इसके बाद आप जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। अगर आपको ये प्राइस ज़्यादा लग रहा है तो आप charteredstudies10 coupon code use करोगे तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। या अगर आप सीए इंटरमीडिएट का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो या Ca final का सब्सक्रिप्शन ले रहे हो, उसमें भी अगर आप charteredstudies10 coupon code use करोगे तो आपको एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ज़्यादा जानकारी के लिए सारे क्लासेस का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक बार फिर से बोलना है, आप charteredstudies10 coupon code जरूर यूज कीजिएगा अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेते समय।